हेलो फ्रेंड्स, अनुज here. आज के लेक्चर में हम यूपी की जनसंख्या के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डेटा देखेंगे। UPPCS में हर साल यहाँ से क्वेश्चन बनते ही हैं और ये बहुत ही लो हैंगिंग फ्रूट है। यहाँ से क्वेश्चन गलत करना मतलब आप कंपटीशन से दूर होने का रिस्क ले रहे हैं। तो अगर आप लास्ट ईयर का पेपर देखेंगे तो पाएंगे कि कमीशन ने पेपर का लेवल थोड़ा सा बढ़ाया है। जैसे कि जनसंख्या के क्वेश्चन में वो फर्स्ट और लास्ट रैंक ना पूछकर सेकेंड रैंक और थर्ड रैंक पर फोकस कर रहा है और इवन फर्स्ट रैंक वो ऑप्शन में ही मेंशन नहीं कर रहा है। तो हमें एटलीस्ट थ्री ऑर्डर की रैंकिंग याद ही रखनी पड़ेगी। और इस लेक्चर में हम मैप के थ्रू भी देखेंगे कि कैसे जियोग्राफिकल और इकोनॉमिक फैक्टर्स जो हैं Population को अफेक्ट करते हैं। तो इससे हमें हेल्प मिलेगी कि कोई ऑप्शन हमें नहीं पता है तो एलिमिनेट हम इजीली कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। ये पहले हम census के बारे में कुछ बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे है फर्स्ट census. फर्स्ट census आया था 1872 में और उसमें वायसराय थे लॉर्ड मेयो, तो उन्होंने सबसे पहले census करवाया था इंडिया में, ठीक है। फिर सेकंड census, उसमें वायसराय चेंज हो जाते हैं, वायसराय बन के आते हैं लॉर्ड रिपन, ठीक है, कि लॉर्ड रिपन वायसराय बन के आते हैं। 1881 में ये census करवाते हैं और लॉर्ड रिपन को ही father of local self government बोला जाता है। जो विलेज पंचायत और सेल्फ गवर्नमेंट का ये जो कॉन्सेप्ट था तो ये लॉर्ड रिपन ने दिया था, ठीक है। और ये देख लेते हैं कि जो हम अभी census जिससे डेटा पूछता है वो लास्ट census जो हुआ था 2011 में हुआ था और ये हमारा कंट्री का फिफ्टींथ census था कि फिफ्टींथ census था। और जब से इंडिपेंडेंस हुआ है आफ्टर 1947 ये सेवेंथ census है आफ्टर इंडिपेंडेंस, ठीक है। तो स्वतंत्र भारत का ये सातवां jansankhaya है। और यूपी के बारे में अगर हम देखें तो यूपी का बेसिक देख लेते हैं कि अगर टोटल Population और लैंड कि पूरे इंडिया का 7.33% लैंड हमारे पास है, मतलब इतनी ज़मीन है, बट 7.33% लैंड पे हमारे पास Population का बर्डन कितना है, हमारे पास Population है 16.5%, तो डबल से भी ज़्यादा है। तो that mean कि प्रेशर काफ़ी होगा लैंड पे हमारे, तो Population डेंसिटी काफ़ी है, वैसे भी यूपी की Population काफ़ी ज़्यादा है। तो अब इसमें ये देख लेते हैं कि अर्बन Population का कि शहरीकरण जो शहरों में jansankhaya निवास करती है वो कितनी है। तो in UP 11.7% of total urban population of country, country में जितनी Population है उसका 11.7% Population यूपी में रहती है शहरों में, और इसमें यूपी की जो रैंक है वो सेकेंड है, सेकेंड रैंक है, और इसमें टॉप पे महाराष्ट्र है। और ग्रामीण jansankhaya की देख लेते हैं, रूरल Population की बात करें अगर हम तो यहाँ पे टोटल Population 18.63% Population जो इंडिया की रूरल Population यूपी में रहती है और इसमें यूपी की रैंकिंग फर्स्ट है, ठीक है। सबसे ज़्यादा रूरल Population जो है ग्रामीण jansankhaya हमारे उत्तर प्रदेश में रहती है। अब आगे देखते हैं, वो यहाँ पे फॉर्मेट थोड़ा छोटा है तो डिकेडल ग्रोथ की अगर हम बात कर लेते हैं, सबसे पहले डिकेडल ग्रोथ देख लेते हैं। अब यहाँ पे दोनों हम कंपेयर करके देखेंगे कि यूपी की रैंकिंग क्या है और इंडिया की, सॉरी, और इंडिया की रैंकिंग क्या है, ठीक है। तो अगर डिकेडल ग्रोथ की अगर हम बात करें तो इंडिया का पहले देख लेते हैं कि इंडिया का कितना है। तो यहाँ पे 17.7 परसेंट है डिकेडल ग्रोथ रेट, यानी 10 की वृद्धि, 10 साल में कितनी वृद्धि हुई, तो 17.7 परसेंट की वृद्धि हुई 10 सालों में। और यहीं अगर यूपी की देखें सेम अवधि में 2001 से 2011 के बीच में, तो इसकी जो ग्रोथ है 20.22 परसेंट की ग्रोथ के साथ है, तो काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हुई है। और अगर Population डेंसिटी अब हम देख लेते हैं कि एक स्क्वायर किलोमीटर एरिया में कितने पीपल रहते हैं, ठीक है। तो अगर इंडिया की हम बात करें, कंट्री की बात करें, तो इसका जो डेटा है यहाँ पे 382 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर में रहते हैं। बट जैसा कि हमने बताया यूपी पे 7.33 परसेंट लैंड है और 16 पॉइंट समथिंग Population है यहाँ की। तो यहाँ पे Population के हिसाब से अगर देखें तो यहाँ का जो डेटा है 829 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर रहता है। और इसको अगर हम रेशियो के फॉर्म में निकालेंगे तो ये आएगा 2.17 इस टू वन का रेशियो है। तो ये डबल से भी ज़्यादा जो Population डेंसिटी है वो कंट्री के कंपैरिजन में यहाँ पे है। अगर हम अब सेक्स रेशियो की बात करते हैं, सेक्स रेशियो अगर देखें तो ये कंट्री की पहले हम देख लेते हैं, तो इसकी है 943, ठीक है। और यूपी का अगर देखें तो यूपी का सेक्स रेशियो है 912, ठीक है। तो ये सेक्स रेशियो दोनों में काफ़ी कम है, जो कि 1000 गर्ल्स में देखा जाता है कि कितने बॉयज़ हैं। तो अगर इंडिया में देखें तो 1000 गर्ल्स पे 943 ये मेल है और 912 फीमेल पे 1000 फीमेल पे 912 मेल है, Population है यूपी की। और सेक्स रेशियो इन चाइल्ड, अगर ये चाइल्ड में देखें तो जीरो टू सिक्स ईयर का हम देखते हैं, ठीक है। तो इसका अगर कंट्री का देखें तो 919 मेल Population है फीमेल के 1000 फीमेल पे। और अगर यही यूपी में हम देखें तो ये डेटा है 902 का, ठीक है। और अब हम लिटरेसी रेट देख लेते हैं। लिटरेसी रेट की बात करें तो कंट्री की लिटरेसी रेट जो है वो 73 परसेंट पे है, 73 परसेंट कंट्री की लिटरेसी रेट है। और यूपी की लिटरेसी रेट अगर हम देखें तो 67.7 परसेंट लिटरेसी रेट है। अब इसमें यूपी में एक चीज़ और हम याद कर सकते हैं कि मेल और फीमेल की कितनी है, क्योंकि ये यूपी पीसीएस में पूछ सकता है। तो मेल की देखें हम तो 77.3 परसेंट मेल की लिटरेसी रेट है और 57.3 परसेंट फीमेल की लिटरेसी रेट है, जो कि काफ़ी कम है। अब ये दो अलग-अलग याद करने का हम एक सिंपल सा ट्रिक रखेंगे कि seventy, sixty seven point seven percent जो लिटरेसी रेट है यूपी का, इसमें प्लस माइनस टेन परसेंट कर देते हैं, ठीक है। अब ये प्लस माइनस मैं ऐसे सिंबल दिखा रहा हूँ याद करने के लिए, ऐसा कुछ नहीं कि मेल और फीमेल को, मेल को प्लस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, फीमेल को माइनस से। तो sixty seven plus point seven में टेन परसेंट ऐड करेंगे सेवेंटी सेवन, ठीक है, और इसमें माइनस टेन पर फिफ्टी सेवन ये फीमेल का आ जाएगा। तो ऐसे हम याद रखेंगे इस ट्रिक के थ्रू।
नेक्स्ट देखते हैं अब लार्जेस्ट एरिया इन डिस्ट्रिक्ट। अगर यूपी का largest area district wise district देखें, एरिया वाइज देखें अगर हम, तो एरिया में देखें तो ये लखीमपुर खीरी हो जाएगा, ठीक है, लखीमपुर खीरी, ठीक है, ये सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है। और अगर सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें, जो सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है यूपी में, वो संत रविदास नगर है, जिसको भदोही बोलते हैं, भदोही, ठीक है, ये सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है जो कि मिर्जापुर से बाइफर्केट होके बना हुआ है। अब हम रैंकिंग देख लेते हैं, जहाँ से क्वेश्चन मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होती है कि यहाँ से क्वेश्चन आएंगे एग्जाम्स में। तो डिस्ट्रिक्ट की रैंकिंग डिफरेंट कैटेगरीज में हमें देखना है। अब हम Population की सबसे पहले बात कर लेते हैं, ठीक है। और अगर हम Population का देखते हैं तो सबसे पहले सबसे ज़्यादा अगर मैक्सिमम का देखते हैं तो मैक्सिमम में अगर देखें तो सबसे ज़्यादा Population है हमारा प्रयागराज का, प्रयागराज का Population सबसे ज़्यादा है। उसके बाद है मुरादाबाद, मुरादाबाद का Population ज़्यादा है। उसके बाद गाजियाबाद का, गाजियाबाद का Population ज़्यादा है। और ये मिनिमम में अगर हम देखें तो मिनिमम में सबसे लो Population महोबा की है, महोबा की Population सबसे कम है। उसके बाद चित्रकूट है, चित्रकूट, उसके बाद हमीरपुर। अब इसको हम मैप के थ्रू भी देख सकते हैं कि Population मिनिमम सबसे कम है। अब देखिए महोबा, चित्रकूट और हमीरपुर, यहाँ पे ये महोबा, चित्रकूट हो गया और महोबा के ऊपर ये हमीरपुर, ठीक है। ये तीनों रीजन अगर मैप के थ्रू हम देखें तो ये तीनों बुंदेलखंड के रीजन है। यहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटी बहुत ज़्यादा नहीं है, ये पूरा प्लेटू रीजन है। यहाँ पे वाटर अवेलेबिलिटी भी बहुत पुअर हो जाती है समर सीजन में, तो यहाँ पे इसी वजह से इस पूरे रीजन में Population काफ़ी कम है। तो अगर हमें एग्जाम में ये रैंकिंग ना याद हो या फिर हमें कुछ अलग ऑप्शन दे दे जिससे एलिमिनेट करने के लिए, मान लीजिए वो ईस्टर्न यूपी का दे दिया या फिर वेस्टर्न का दे दिया, तो आप ये डिसाइड ये डिफ्रेंशिएट कर सकते हो कि नहीं जो भी होगा वो बुंदेलखंड रीजन का होगा, Population जहाँ पे कम होगी। तो यहाँ से आप ब्लाइंड गेस ना लेके एक स्मार्ट गेस यहाँ से ले सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं Population डेंसिटी का कि कि-, एक स्क्वायर किलोमीटर में कितने पॉप-, कितने न-, नंबर ऑफ पीपल रहते हैं, किस डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा है। अगर सबसे ज़्यादा का अगर हम देखें तो ये है गाजियाबाद में। अब ये कहाँ कहाँ होगा, जो बड़े अच्छे श-, अच्छे शहर हैं और बड़े शहर हैं वहीं पर लोग रहना चाहेंगे। तो सबसे ज़्यादा Population डेंसिटी अगर हम देखें तो ये है गाजियाबाद में, गाजियाबाद, इसके बाद वाराणसी, वाराणसी और इसके बाद लखनऊ में, ठीक है। तो यहाँ पे Population डेंसिटी ज़्यादा है। और वही मिनिमम का अगर हम देखें तो मिनिमम पॉपुले-, Population डेंसिटी है ललितपुर में, ललितपुर, इसके बाद है सोनभद्र में, सोनभद्र में मिनिमम Population डेंसिटी है और इसके बाद है हमीरपुर, ठीक है। इसको भी हम मैप के थ्रू देख सकते हैं। ये हो गया ललितपुर, यहाँ पे सोनभद्र है और हमीरपुर, ठीक है। तो ये सब बुंदेलखंड के रीजन है, सोनभद्र तो नहीं है लेकिन ये पूरे रीजन जो है ये विंध्या रीजन है, ठीक है। तो यहाँ पे भी इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है, Population को रहने के लिए उतने अच्छे कंडीशंस नहीं है, तो यहाँ पे Population डेंसिटी बहुत कम है। और ये एरिया जो है एक्चुअली प्लेटू है या फिर फॉरेस्ट लैंड है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है सेक्स रेशियो, ठीक है। अब ये देख लेते हैं कि सेक्स रेशियो मैक्सिमम कहाँ पे है। तो मैक्सिमम अगर हम देखें तो ये सबसे ज़्यादा सेक्स, सेक्स रेशियो है जौनपुर में, ठीक है। जौनपुर के बाद है आजमगढ़ में, आजमगढ़, और उसके बाद है देवरिया में। मैक्सिमम सेक्स रेशियो यहाँ पे है। ये डेटा हमको याद करना पड़ेगा, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट डेटा है। और मिनिमम का अगर हम देखें तो मिनिमम है गौतम बुद्ध नगर, गौतम बुद्ध नगर, इसी का हेडक्वार्टर नोएडा है, ठीक है। इसके बाद इस, इससे ज़्यादा अगर कुछ है तो बागपत का है, बागपत और हमीरपुर, ठीक है, ये इक्वल रैंकिंग पे हैं हमीरपुर। और इससे ज़्यादा अगर देखें तो कानपुर नगर, बांदा और मथुरा, ठीक है, कानपुर नगर, बांदा और मथुरा। अब यहाँ पे ये है कि हो सकता है आप, आपको ऑप्शन बनाते समय आपने रैंकिंग रट ली है कि सबसे कम है मिनिमम गौतम बुद्ध नगर नोएडा की, बट वो ये हटा दे, वो दूसरा बागपत भी हटा दे, वो हमीरपुर ऑप्शन सेट कर सकता है। तो इस ऑर्डर को हमें याद रखना है कि दूसरा और तीसरा, पहला छोड़ के हमें दूसरा और तीसरा भी याद रखना पड़ेगा इस बार के एग्जाम में, ठीक है। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्या है, लिटरेसी। तो लिटरेसी रेट का अगर हम देखें तो लिटरेसी जैसा कि हमने पहले ही देखा कि यूपी की लिटरेसी रेट 67.7% है, ठीक है, प्लस माइनस टेन परसेंट का मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया, वो याद करने के लिए है मेल और फीमेल की, ठीक है। तो अब हम मैक्सिमम देख लेते हैं कि मैक्सिमम कहाँ पे है। तो लिटरेसी सबसे ज़्यादा, लिटरेसी सबसे ज़्यादा जो साक्षर लोग हैं वो हैं गौतम बुद्ध नगर में, गौतम बुद्ध नगर में। इसके बाद है कानपुर नगर, कानपुर नगर में, और इसके बाद है औरैया में, ठीक है। और अब लिटरेसी रेट, ये साक्षरता दर अगर मिनिमम का अगर हम देखें तो सबसे कम साक्षरता दर कहाँ पे है, श्रावस्ती में है। श्रावस्ती में सबसे कम साक्षर लोग हैं। उसके बाद बहराइच और उसके बाद बलरामपुर, बलरामपुर, ठीक है। अब ये लिटरेसी सबसे मिनिमम श्रावस्ती, बहराइच और बलरामपुर में ही है। तो अब इस रीजन को अगर हम देखें तो ये आप देख सकते हैं श्रावस्ती, बहराइच और बलरामपुर, ये पूरा यहाँ पे रीजन है, ये पूरा नेपाल से सटा हुआ ये तराई रीजन है, ठीक है। यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ तो है नहीं, यहाँ पे अच्छी यूनिवर्सिटीज़ भी नहीं है, सबसे पास की यूनिवर्सिटी गोरखपुर में है, ठीक है। तो आसपास यहाँ पे पढ़ने के लिए उतनी अच्छी सुविधाएँ नहीं हैं, गरीबी प्रिवेल करती है काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे, तो इस वजह से लिटरेसी रेट काफ़ी कम है।
डिकेडल ग्रोथ का देख लेते हैं, ये 10 की वृद्धि इसको बोलते हैं कि 10 साल में कितनी वृद्धि हुई। 2011 का ये डेटा डेटा हम देख रहे हैं, तो मतलब 2001 से 2011 तक में कितना वृद्धि हुई है और कहाँ कहाँ ज़्यादा हुई है। तो अगर डिकेडल ग्रोथ का अगर हम देखें तो मैक्सिमम डिकेडल ग्रोथ कहाँ लोग जाके रहना पसंद करेंगे, ठीक है। पहले हमने क्या देखा कि यूपी का जो डिकेडल ग्रोथ है वो कितना है, 20.22% है, ठीक है। और इंडिया का डिकेडल ग्रोथ तो कम है, 17.7% है। एक टाइम ऐसा हुआ है जितने बार भी जो 15 census हुए हैं टोटल, उसमें 1911 से 1921 का जो डिकेडल ग्रोथ 10 साल का था, 1921 में जब डेटा आया तो उसका डिकेडल ग्रोथ रेट जो था वो निगेटिव था। बस एक ही बार ऐसा हुआ है कि डिकेडल ग्रोथ रेट निगेटिव में आई है हमारी। तो अब हम ये देख लेते हैं कि मैक्सिमम कहाँ पे है। तो सबसे ज़्यादा लोग, सबसे ज़्यादा वहीं पे होगा जहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा लोग जाकर बसेंगे, ठीक है। कोई अच्छे शहरों में, बड़े शहरों में जहाँ अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है वहाँ पे लोग जाके बसेंगे। तो मैक्सिमम कहाँ पे होगा? मैक्सिमम होगा अगर ये देखें तो गौतम बुद्ध नगर में होगा, ठीक है। इसके बाद है गाजियाबाद, गाजियाबाद, और इसके बाद श्रावस्ती है, श्रावस्ती। यहाँ पे बुद्धिज्म की वजह से काफ़ी ज़्यादा लोग रिसाइड करना चाहते हैं। और मिनिमम का अगर हम देखें तो मिनिमम डिकेडल ग्रोथ जो हुई है वो कानपुर नगर में है, कानपुर नगर में, ठीक है। इसके बाद हमीरपुर में, हमीरपुर में, और इसके बाद बागपत में। यहाँ पे सबसे ज़्यादा, सबसे मतलब कम लोग यहाँ पे बसना बसे हैं, या फिर सबसे ज़्यादा, सबसे कम लोग यहाँ पे रह रहे हैं अभी डिकेड 10 सालों में जो वृद्धि हुई है। अब अर्बन Population का देख लेते हैं कि अर्बन Population में कहाँ कहाँ पे जो नगरीय jansankhaya है, किस ज़िले की नगरीय jansankhaya सबसे ज़्यादा है, किस ज़िले में सबसे ज़्यादा लोग नहरों नगरों में या शहरों में निवास करते हैं, ठीक है। तो अगर मैक्सिमम के देखें तो सबसे ज़्यादा जो jansankhaya है वो रहती है गाज़ियाबाद में। गाज़ियाबाद में सबसे ज़्यादा लोग शहरों में रहते हैं। उसके बाद लखनऊ में, ठीक है। उसके बाद कानपुर नगर, कानपुर नगर में। और अगर यही मिनिमम के सबसे कम लोग शहरों में कौन सा ज़िला है जिसमें सबसे कम लोग शहरों में रहते हैं, तो ये देख सकते हैं हम, श्रावस्ती हो जाएगा, श्रावस्ती। और इसके बाद चित्रकूट, ठीक है, एक सेकेंड, चित्रकूट। और इसके बाद हो जाएगा कौशाम्बी डिस्ट्रिक्ट, कौशाम्बी डिस्ट्रिक्ट। अब रूरल Population, ग्रामीण jansankhaya देख लेते हैं। ग्रामीण jansankhaya कहाँ पे सबसे ज़्यादा रहती है, तो ग्रामीण jansankhaya की अगर बात करें सबसे ज़्यादा ग्रामीण jansankhaya जो है इलाहाबाद में रहती है, जो कि प्रयागराज, ठीक है, अब प्रयागराज बोला जाता है। इसके बाद दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा जो ग्रामीण jansankhaya रहती है वो आजमगढ़ में रहती है, आजमगढ़ में रहती है। और इसके बाद तीसरे नंबर पे जो है वो जौनपुर है, ठीक है। और अगर सबसे कम अगर देखें तो मिनिमम Population का अगर देखें तो कहाँ पे होगा, वो वहीं पे होगा जहाँ पे शहर पूरी तरह से बहुत बड़े-बड़े शहर होंगे या फिर जो भी होंगे। तो सबसे मिनिमम जो ग्रामीण jansankhaya है वो गौतम बुद्ध नगर की है, गौतम बुद्ध नगर नोएडा की, ठीक है। इसके बाद है महोबा, महोबा, और इसके बाद हमीरपुर। दो इसकी खुद की Population दोनों डिस्ट्रिक्ट में काफ़ी कम है, तो ग्रामीण jansankhaya भी कम है इस वजह से। अब यहाँ पे शेड्यूल कास्ट की Population देख लेते हैं कि ये कितनी है। तो अगर पूरे यूपी की जितनी Population है अगर उसमें से हम देखें तो 20.7% Population जो है यूपी की वो शेड्यूल कास्ट में आती है। और अगर कंट्री का यही हम देखें पूरे इंडिया में 16.6% Population शेड्यूल कास्ट के अंडर आती है, ठीक है। और अगर इन टर्म्स ऑफ नंबर, अगर नंबर के टर्म में देखें तो मैक्सिमम Population जो है वो यूपी में ही रहती है। बट यही अगर आप ये नंबर में देख रहे हैं, बट यही अगर हम परसेंट के फॉर्म में देखें तो मैक्सिमम परसेंटेज के फॉर्म में तो मैक्सिमम Population जो है वो पंजाब में रहती है, वो है अराउंड 32% के आसपास, ठीक है। तो मैक्सिमम नंबर के फॉर्म में जब देखेंगे सब ज़्यादा, सबसे ज़्यादा लोग यूपी में रहते हैं, बट परसेंटेज के टर्म में जब देखेंगे, Population जब कंपेयर करेंगे तो वो, वो सबसे ज़्यादा नंबर पंजाब में आएगा। और ये डिस्ट्रिक्ट वाइज देख लेते हैं कि किस डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा Population रिसाइड करती है शेड्यूल कास्ट की, वो है सीतापुर, सीतापुर। इसके बाद इलाहाबाद जो कि प्रयागराज है, और हरदोई, ठीक है। और मिनिमम का अगर हम देखें तो मिनिमम बागपत होगा, बागपत, फिर श्रावस्ती है, बागपत, श्रावस्ती एंड गौतम बुद्ध नगर जो कि नोएडा, ठीक है। तो ये हमने देख लिया। अब शेड्यूल ट्राइब का देख लेते हैं कि ट्राइबल Population जो है वो कहाँ रिसाइड कर, मतलब कितनी है यूपी में, और फिर मैक्सिमम और मिनिमम का हम देख लेंगे किस डिस्ट्रिक्ट में Population कितनी है, ठीक। तो अगर हम ये यूपी में देखें तो यूपी में जो ट्राइबल Population है 0.6% है सिर्फ, बहुत कम जो कि होती है कि 0.6% Population जो है ट्राइबल Population है, जो कि मैक्सिमम या तो तराई बेल्ट में जो लखीमपुर खीरी और वो पार्क्स हैं उधर मिलेंगे, या तो फिर ये मैक्सिमम इनकी Population रिसाइड करती है बुंदेलखंड रीजन में, ठीक है। तो इसमें देखने के लिए हम ये देख लेते हैं कि 0.6% तो यूपी में है, बट इंडिया में अगर देखें हम टोटल, तो इंडिया में टोटल Population जो ट्राइबल Population है वो 8.6% है, उसके कंपैरिजन में यूपी में काफ़ी लो है Population. तो अगर इसमें मैक्सिमम अगर हम देख लें तो मैक्सिमम है सोनभद्र में, सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में। इसके बाद है बलिया में, बलिया, और इसके बाद देवरिया। तो सबसे ज़्यादा जो ट्राइबल Population है वो सोनभद्र है, क्योंकि ये मैक्सिमम फॉरेस्ट वाला एरिया है। फिर बलिया में दूसरे नंबर पे ट्राइबल Population ज़्यादा है, और फिर देवरिया में। और सबसे कम अगर देखें तो बागपत। अब बागपत में हमने क्या देखा था कि एससी Population भी सबसे कम है शेड्यूल कास्ट की, और शेड्यूल ट्राइब की भी Population सबसे कम है। तो ये हम पहला याद रख सकते हैं कि एससी और एसटी Population जो है वो सबसे कम दोनों हैं बागपत डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। फिर ये है कन्नौज दूसरे नंबर पे, कन्नौज, और इसके बाद है बदायूं, बदायूं डिस्ट्रिक्ट। अब ये हम देख लेते हैं Population क्या है डिफरेंट रिलीजन्स, जैसे बहुत सारी रिलीजन रहती हैं, बहुत सारे रिलीजियस पर्सन रहते हैं, तो कौन-कौन से रिलीजन का कितना Population है ये हम देख लेते हैं परसेंटेज। तो और इसका यह है कि ये ऑर्डर में भी लगवा सकता है, ठीक है, ऑर्डर दे देगा कि कौन सा राइट ऑर्डर है या कौन सा करेक्ट ऑर्डर है, ठीक है। तो ये हमें याद रखना है विद परसेंटेज, ठीक है। तो हिंदू Population अगर हम देखें तो seventy nine point seventy nine point seven three percent population, ये इतनी हिंदू Population है। मुस्लिम Population अगर हम देखें तो ये nineteen point two six, nineteen point two six percent. Sikh population अगर हम देखें तो ये zero point three two percent, okay. और क्रिश्चियन Population अगर हम देखें तो zero point one eight percent. Jain population zero point one one percent और बुद्धिस्ट Population zero point zero one percent. तो ये आपको क्वेश्चन में ऑर्डर बना सकता है कि चार ऑप्शन सेट कर सकता है, जिसमें ये तो दो तो ठीक है कि ये मेजर हमको पता है, बट सिख, क्रिश्चियन, जैन और बुद्धिस्ट, ये आपको ऑर्डर याद होना चाहिए कि सिख ज़्यादा है, उसके बाद क्रिश्चियन Population ज़्यादा है, इसके बाद जैन Population ज़्यादा है, इसके बाद बुद्धिस्ट है, ठीक है। जैन और बुद्धिज्म में देखिए बहुत माइन्यूट सा डिफरेंस है, तो ये हमको अच्छे से याद रखना पड़ेगा। तो ये ऑर्डर प्रॉबेबल क्वेश्चन एक बन सकता है इस ऑर्डर से, तो इसको हम ध्यान में रखेंगे। तो ये यूपी का इतना था। इसके बाद हम उत्तर प्रदेश विशेष लेकर आएंगे, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट प्रॉबेबल जो हमें लगेगा कि ये प्रॉबेबल क्वेश्चन है जो कि स्टेट पूछ सकता है, तो उस पर हम आगे डिस्कशन करेंगे। So thank you for watching, signing off.